हेलो फ्रेंड्स, जय श्री कृष्णा, जय माता दी, जय श्री श्याम। कैसे हो दोस्तों आप सभी? आशा करती हूँ कि आप सभी बहुत अच्छे होंगे। प्रार्थना करूँगी ईश्वर से कि आपको हमेशा खुश रखें। देखिए, आज का टॉपिक बड़ा ही इंटरेस्टिंग है, बड़ा ही प्यारा टॉपिक है। ईश्वर आपको कौन सा संदेश देना चाहते हैं, अगले कुछ दिनों में आपके साथ क्या होने वाला है, ये आज की वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं। वीडियो बहुत स्पेशल है, बहुत ही महत्वपूर्ण है, तो प्लीज़ इसे ध्यान से सुनिएगा, समझिएगा, लाइक करिएगा कमेंट सेक्शन में जय माता दी, राधे राधे, और अपने मन के डाउट्स हमारे साथ क्लियर करिएगा। चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करें ताकि आने वाली और भी लेटेस्ट वीडियो आप तक आसानी से पहुंच सके। तो नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन के ऑल ऑप्शन को क्लिक करिए, वीडियो को शेयर करना ना भूलें। तो चलिए शुरुआत करते हैं। स्क्रीन पर दो टेम्पल आपको दिखाई दे रहे होंगे, दो मंदिर, पिल वन पिल टू, दोनों मंदिरों में से कोई एक मंदिर आपको चूज़ करना है। फिर हम देखेंगे कि ईश्वर आपको कौन सा संदेश देना चाहते हैं, आखिर ईश्वर का आशीर्वाद आपके साथ है या नहीं, कौन सी गलतियां आप कर रहे हैं, आपको क्या नहीं करना चाहिए, अभी आपके साथ क्या क्रिएट हो रहा है, ये सारी चीज़ें हम आपको बताएंगे। तो बिल्कुल टेंशन ना लें, ध्यान से वीडियो को देखिए, समझिए और जल्दी से पिल को चूज़ कर लीजिए। पिल को चूज़ करने के बाद अपने मन को बिल्कुल रिलैक्स कर दीजिए, शांत कर दीजिए और बस टॉपिक के बारे में सोचिए। तो चलिए शुरुआत करते हैं। पिल नंबर वन जिस किसी ने भी चूज़ करा है, तो देखिए ईश्वर की तरफ से आपको कुछ संदेश ये मिल रहे हैं कि आप दूसरों की बातों में बिल्कुल ना आएँ, क्योंकि दूसरों की बातों में आने की वजह से आप अपने लक्ष्य से भटक रहे हैं, है ना। सबसे पहली बात, अपने मन की बात किसी को ना बताएं, ठीक है। आपके मन में क्या चल रहा है, कौन सा बिजनेस आप करना चाहते हैं, कौन सी नौकरी आप करना चाहते हैं, आपका लक्ष्य क्या है, ये चीज़ें आप किसी से शेयर ना करें। अगर कर दी है कोई दिक्कत नहीं है, किसी से ना तो अपनी सैलरी के बारे में आपको कहना है, ना किसी से कोई बात करनी है। अपने फ्यूचर से रिलेटेड, अपने परिवार से रिलेटेड, अपनी कोई भी पर्सनल बातें किसी से शेयर नहीं करनी है। आप किसी के साथ रिलेशन में हैं तो ये बातें भी आपको किसी से नहीं बोलनी है, ठीक है। इसी के साथ चंचलता के कारण बहुत सारी गलतियां आपसे हो रही है, बहुत ज़्यादा गलतियों में हैं आप। काम से भी ध्यान आपका भटकता हुआ नज़र आ रहा है, महत्वपूर्ण बातों को भी आप नज़रअंदाज कर रहे हैं। करियर संबंधी योजनाएं हैं, उनमें आप बदलाव करना चाहते हैं तो कर सकते हैं, ज़रूरी है, कोई दिक्कत नहीं है। ये बदलाव आपके लिए सक्सेस भी लाएगा। अपनी इच्छा शक्ति बनानी होगी आपको, इच्छा शक्ति पर आपको काबू करना होगा, अहंकार पर काबू करना होगा। कोई आपकी गलतियों का इस्तेमाल आपके खिलाफ करने वाला है, इस चीज़ को बहुत ध्यान से सुनिएगा। आपकी ही गलतियां आपके लिए भारी पड़ने वाली हैं। अनजाना डर दूर करने की कोशिश आपको करनी, जो डर आपके दिल में बना रहता है, मानहानि से डर कर सच का साथ बिल्कुल ना छोड़े। कोई ऐसी कंडीशन आपके साथ क्रिएट होगी कुछ समय में कि कहीं ना कहीं मानहानि की वजह से आपको झूठ बोलना, आपको लगेगा कि यार ये मेरी इज्जत पर बात आ रही है तो मैं यहाँ सच ना बोलूँ, झूठ बोलूँ, तो ऐसा नहीं, आपको हमेशा सच का साथ देना है और हमेशा सत्यता और ईमानदारी के साथ ही अपने कार्य को करना है। भागदौड़ बढ़ सकती है, मानसिक रूप से थकान भी महसूस होगी। महत्वपूर्ण काम को पूरा करने की कोशिश करें, काम पूरा नहीं होगा तो निराशा हाथ लगेगी, इसलिए सबसे पहला फोकस काम को पूरा करने पर रखें। इसके साथ ही परिस्थितियां काफ़ी हद तक आपके पक्ष में होने के बावजूद जो नकारात्मक विचार है वो आपके काम में बदलाव करने का मन बना रहे हैं, यानी कि नेगेटिव थॉट आपके ऊपर बहुत ज़्यादा हावी हो रहे हैं। वर्तमान और भविष्य से संबंधी बातों को ध्यान में रखते हुए काम करने की आवश्यकता। विचारों में बदलाव आ रहे हैं, भविष्य को बदलेंगे आप, इस वजह से इस बात का ध्यान रखें। अपनी अपेक्षाएं और वास्तविकता दोनों में असंतुलन है, जिससे कि चिंताएं बढ़ रही है। जितना आपको ज़रूरत है और वास्तविकता में जो है वो चीज़ें दोनों असंतुलित आपको लग रही हैं। अपने विचारों के ज़रिए आप परिस्थिति को सुधारने की कोशिश करेंगे, लेकिन ठीक से काम ना करने की वजह से बदलाव नहीं होगा। अभी आगे बढ़कर बड़े बदलाव करने की कोशिश ना करें, अभी जो चल रहा है उसे चलने दीजिए, ठीक है। काम की जगह आपके खिलाफ षड्यंत्र हो रहा है तो कोशिश करें कि जो षड्यंत्र हो रहा है उस षड्यंत्र को आप पहले से समझ लें, जान लें, परख लें, उस षड्यंत्र का शिकार ना बने। अपने काम की क्वालिटी पर ध्यान दें और कार्य ईमानदारी से करेंगे तो चाहे कोई आपके खिलाफ कितना ही षड्यंत्र रच रहा हो, आपका कुछ नहीं बिगाड़ सकता। कार्य फोकस एकदम, अ, ढंग से करें। और दूसरी बात, अगर कहीं जाना हो तो किसी को भी बोल कर ना जाए और झूठ का साथ ना दें, अन्यथा आप फंस सकते हैं। सेकंड पील की अगर हम बात करें तो देख लेते हैं ईश्वर आपसे क्या कहना चाहते हैं। देखिए, सबसे पहले हम आपको बता दें दोस्तों कि पैसों से संबंधित कोई निर्णय आपने लिया है या लेने वाले हैं जिस वजह से नुकसान होगा और उसका भरपाई कर पाना संभव नहीं होगा। बड़ा निवेश अभी करने से बचें। योजना बनाकर आप भविष्य के आर्थिक पक्ष को सुरक्षित करेंगे। जमीन की खरीदारी के काम ना करें अभी। इसके साथ ही जो अवसर आपको मिल रहे हैं उन अवसर का फ़ायदा उठाएं। लक्ष्य हासिल करने के लिए अपने आप में कुछ उचित बदलाव करने की ज़रूरत है। खुद की गलतियों का एहसास जब होगा तो जीवन में ऑटोमेटिक बदलाव होता हुआ आपको नजर आएगा। जिन लोगों के साथ रिश्ते आपके बदल रहे हैं उनके बारे में फ़िलहाल चिंता ना करें। काम आसान होने के बाद भी केवल वक्त का ठीक से इस्तेमाल ना होने से आप खुद के लिए समस्या बढ़ा सकते हैं। लोगों की अपेक्षा को किस हद तक महत्व देना है और अपनी जिम्मेदारी क्या है, इन दोनों बातों का अवलोकन जरूर करें, ठीक है। आर्थिक पक्ष मजबूत बनाने के अवसर आपको मिलेंगे। अभी के समय में काम से संबंधित आलस ना करें, जितना हो सके अपने कार्य पर फोकस करें, अपने लक्ष्य पर फोकस करें।
परिवार के हर व्यक्ति की चिंता के कारण आपकी जो शारीरिक एनर्जी है वो कम हो रही है। किसी व्यक्ति के साथ पारदर्शिता ना रखने से एक दूसरे के विचारों को आप समझ नहीं पा रहे हैं, जिससे गलतफहमियां बढ़ रही है, तो गलतफहमियों को दूर करने का प्रयास कर रखें और पारदर्शिता रखें, है ना। पार्टनर को भी अपनी गलतियों को सुधारने का मौका आपको देना चाहिए। जिस प्रकार का लक्ष्य आप प्राप्त करना चाहते हैं उसके लिए मेहनत और संयम, कठिनाइयों का सामना करने के लिए आपको तैयार रहना होगा, क्योंकि जो लक्ष्य है बहुत बड़ा है, बहुत बड़ी सोच है, बहुत बड़ा लक्ष्य है। उस लक्ष्य को पाने के लिए आपको बहुत कठिन मेहनत भी करनी होगी, तो संयम भी रखना होगा। वरना आप सोचें कि मैं तो सिर्फ मेहनत करता जा रहा हूँ या जा रही हूँ, लेकिन मुझे सफलता नहीं मिल रही है, तो जब तक धैर्य और संयम नहीं रखेंगे सफलता नहीं मिलेगी। ये लक्ष्य आपको जल्द ही प्राप्त होगा, लेकिन उसे प्राप्त करने का मार्ग कठिन है, ये ध्यान रखें। किसी भी रुकावट के कारण प्रयत्न करना बिल्कुल ना छोड़ें। अगर लग रहा है कि बहुत ज़्यादा रुकावटें आ रही है, बहुत परेशान हो रहे हैं, तो भी रुकावटों पर ध्यान ना दें, सिर्फ आगे बढ़ते रहें, ठीक है। अपने कार्य से संबंधित उच्च शिक्षा प्राप्त करने के लिए कोई बड़ा प्रयत्न आप कर सकते हैं। जो बातें और व्यक्ति आपके दिल के करीब हैं, जो बातें आपके दिल के करीब है या जो व्यक्ति आपके दिल के करीब है, उन्हें सुरक्षित रखने की भावना बढ़ती हुई नजर आ रही। कहीं ना कहीं आप उन लोगों को सुरक्षित रखने की कोशिश करेंगे, उन व्यक्तियों को सुरक्षित रखने की कोशिश करेंगे जो आपके दिल के बहुत करीब हैं। लोग किस प्रकार के विचार आपके लिए रखते हैं और इस बात को जान पाना आपके लिए संभव होगा। अभी के समय में परिस्थिति की सच्चाई अपने आप सामने आने लगेगी। बड़े नुकसान को टाल पाना भी संभव नहीं होगा। इसके साथ ही आपके और पार्टनर के बीच में दूरियां बढ़ाने की कोशिश किसी और व्यक्ति के द्वारा की जा सकती है, तो बहुत ध्यान रखें, किसी थर्ड व्यक्ति को आपके रिलेशनशिप में बिल्कुल इन्वॉल्व ना होने दें। ध्यान रखें, अगर कोई थर्ड व्यक्ति आपके पार्टनर के पास आकर के आपके ही खिलाफ साजिश रच रहा है तो उस व्यक्ति के बारे में जानकारी लगाएं, उस व्यक्ति की पहचान करो और अपने पार्टनर को भी उससे अवगत कराएं। और एक बात ध्यान से सुनेगा, अपनी सोच को थोड़ा पॉजिटिव रखें। जो डाउट्स करने की जो प्रवृत्ति है आपकी, बार बार जो शक करने की प्रवृत्ति, किसी पर विश्वास नहीं करने की जो आपकी आदत है, इस विश्वास को आपको इस आदत को आपको चेंज करना होगा। थोड़ा विश्वास रखना आपको सीखना होगा। सोच को पॉजिटिव बनाइए, सब कुछ पॉजिटिव होता हुआ आपको दिखाई देगा। आपकी सोच पॉजिटिव नहीं हो पा रही, बहुत ज़्यादा कोशिश कर रहे हैं, लेकिन फिर भी लोगों की आलोचनाएं, लोगों की बातें आपको नेगेटिव विचारों को आपके ऊपर हावी कर रही है। तो ये जो विचार आपके ऊपर हावी हो रहे हैं, कहीं ना कहीं ये आपको परेशान भी करते हैं। तो इन विचारों से हटना है, इन विचारों को समझना है, जानना है, परखना है, आखिर क्यों हावी हो रहे हैं, उन बात को जानना है। उसके बाद उस बात को लाइटली लेके उन विचारों को पॉजिटिव में कन्वर्ट करना। जैसे फॉर एग्जांपल मान लीजिए आपको कोई बात परेशान कर रही है, आपको किसी से पैसा लेना है, फॉर एग्जांपल किसी से पैसा लेना है, तो वो विचार बहुत ज़्यादा बार बार आ रहा है, यार वो बंदा देगा कि नहीं देगा, सुबह का उसने बोला लेकिन सुबह कोई बहाना क्रिएट तो ना कर दे, इतना है यार, क्या करना है क्या नहीं, मतलब हमेशा बस ये नेगेटिव क्वेश्चंस आपको सता रहे हैं। इस जगह आप ये सोचिए उस बंदे की क्या कंडीशन है, वो नहीं दे पा रहा, क्यों नहीं दे पा रहा है, उसके पीछे का रीज़न समझिए। ठीक है, अगर उसकी नीयत खराब है, उसकी सोच खराब है, वो नहीं दे पा रहा, कोई दिक्कत नहीं, ईश्वर पर भरोसा रखेंगे, ईश्वर से प्रार्थना करेंगे, वो हमें दिलवा देगा। हमें अपनी तरफ से नॉर्मल बिहेवियर रखना, हमें ज़्यादा कोशिश नहीं करनी है। ठीक है, उसने बोला चलेगा, नहीं दिए कोई बात नहीं। ये थोड़ा सा आप पॉजिटिव होकर सोचेंगे तो आप अपने जीवन की सारी परेशानियों को ख़त्म कर सकते हैं। ये एग्जाम्पल था। इस तरीके से आप हर चीज़ में जो परेशानी है उसमें पॉजिटिविटी ढूंढ सकते हैं, सामने वाले की जगह रहकर खड़े रहकर देख सकते हैं, है ना। तो दोस्तों वीडियो कैसे लगी, पसंद आई हो प्लीज़ लाइक करें, कमेंट सेक्शन में जय माता दी लिखें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, अभी के लिए आप सबको बहुत बहुत धन्यवाद। जय माता दी, हर हर महादेव।